All right guys, welcome to episode four. हम इस एपिसोड के अंदर करने वाले स्टोर डिजाइन, पेजेस, पिक्सल्स और अपने पहले एड्स को लॉन्च करेंगे। अब क्योंकि हमारे स्टोर का जो डिजाइन होगा वो Shopify के ऊपर होगा, तो बहुत ही सिंपल होने वाला है, क्योंकि बहुत ही यूजर फ्रेंडली प्लेटफॉर्म है और हम क्या पूरा स्टेप बाय स्टेप कवर करने वाले हैं, कैसे करके आप पूरा का पूरा अपना स्टोर डिजाइन कर सकते हैं। और उसके ऊपर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो डालने हैं वो है सीओडी फॉर्म, ठीक है, जो कि बहुत ही ज्यादा प्रेवलेंट हो गया है आजकल और बहुत काम भी करता है। तो हम क्या करेंगे, एक सीओडी फॉर्म इंस्टॉल करेंगे अलॉन्ग विद द फंक्शनैलिटी की अगर कोई प्रीपेड भी ऑर्डर करना चाहता है तो उनके लिए भी एक ऑफर सा हो जाए। हमारा जो पूरा स्टोर है ना उसको ब्रेक कर सकते हैं इनटू मेनली फोर पार्ट्स। एक है होम पेज, एक होगा प्रोडक्ट पेज, एक होगा कलेक्शंस पेज और एक होगा कार्ट कम चेकआउट पेज। अच्छा, अब क्या होने वाला है, जो कार्ट और चेकआउट को हम एक साथ कंबाइन क्यों कर रहे हैं, क्योंकि जैसे अगर सीओडी फॉर्म यूज कर रहा है तो वो एक सी चेकआउट ही वो चीज है वो, और अगर बंदा ऐड टू कार्ट वाला बटन करता है उसके थ्रू चेकआउट करता है तो वो एक अलग से स्टेप ऐड हो जाता है कि बंदा कार्ट में ऐड कर रहा है फिर चेकआउट कर रहा है। ओवरऑल आपको सिर्फ इन चार पेजेस के ऊपर मेनली ध्यान देना है। अब हमने पहले ही सेटिंग्स के अंदर पॉलिसीज, कॉन्टैक्ट और ये सब चीजें तो बना ली हैं, तो अभी हमें उन सब चीजों को लेकर नहीं ध्यान देना, हमें ध्यान देना है डिजाइन को लेकर, कैसे हम चीजों को प्रेजेंट कर रहे हैं। देखो गाइस, जो दिखता है वही बिकता है। आप क्या बेस्ट तरीके से अपने प्रोडक्ट्स को दिखा सकते हैं कस्टमर्स को, और मेजॉरिटी ऑफ your customers, मैं बता देता हूँ, आपका जो ज्यादातर टाइम जाना चाहिए ना वो जाएगा ऑन योर प्रोडक्ट पेज। अब प्रोडक्ट पेज के अंदर ना बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं, और स्पेशली आजकल के जो नए Shopify थीम्स हैं, बाय द वे सारे फ्री थीम्स यूज करें, फ्री थीम्स बहुत अमेजिंग होते हैं और बस आपने बस बटन दबाना, इंस्टॉल कर देना और बहुत ईजिली आप उसको मैनिपुलेट कर सकते हो। आपको बस कुछ ही घंटे लगेंगे, आपका पूरा का पूरा स्टोर डिजाइन हो जाएगा। चलो मेरे कंप्यूटर के अंदर चलो, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे स्टोर को पूरा डिजाइन करना है स्टेप बाय स्टेप, और एक पूरा चेकलिस्ट है हमारे पास जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो इस वीडियो के अंदर जितने भी हमने सारे कॉन्सेप्ट्स कवर किए, आप उनको चेक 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 करके अपना भी स्टोर साथ के साथ डिजाइन करके अपने स्टोर को लाइव लेके जा सकते हो। आज हम लाइव जाने वाले हैं।
तो आपको अपने स्टोर को कैसे डिज़ाइन करना है, हम स्टोर डिज़ाइन को सिंपली ब्रेक डाउन कर लेते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे होम पेज, फिर कलेक्शंस पेज, प्रोडक्ट पेज और फिर cart slash checkout page. Mainly आपको इन चीज़ों के ऊपर ध्यान देना है। और ये चीज़ें बनाने के लिए क्या-क्या चीज़ों के ऊपर आपको काम करना है, पूरा जो आपका स्टोर बनेगा वो आपका होगा Shopify के ऊपर। तो Shopify के ऊपर बहुत सारे फ्री थीम्स मिलते हैं। फ्री थीम्स कहाँ से आपको मिलेंगे? आप ऑनलाइन स्टोर के अंदर थीम्स के अंदर जाओगे, यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर मैंने सेंस करके थीम है जो यूज़ किया हुआ है। डॉन को भी मैंने बीच में ट्राई किया था, बट यहाँ पर बहुत सारे फ्री थीम्स और भी हैं। आप विजिट थीम स्टोर पे क्लिक करोगे आपको काफ़ी सारे फ्री थीम्स दिख जाएंगे इनके Shopify के। बट आप देख सकते हैं जो ऑलरेडी यहाँ लिस्ट में भी हैं उनमें से सेंस, राइड, रिफ्रेश, डॉन, ये सारे बड़े अच्छे अच्छे थीम्स हैं। तो आप इनमें से कोई भी थीम जब यूज़ करोगे ना, उसको फिर आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ करके अपने हिसाब से जैसा बनाना चाहते हो वैसा बना सकते हो। जैसे अगर आप ये देखो, ये मैं यूज़ कर रहा हूँ सेंस वाला थीम। अब देखो सेंस जो एक्चुअल थीम है वो ऐसा है, देखो कोई ग्रीन सा है, एंड इसमें लाइक प्रोडक्ट्स जो बने हैं वो सारे मेकअप और उसको लेके, बट ये आप देखोगे ओके प्लीज़ एकदम ही अलग है, है ना, क्योंकि जो कलर स्कीम्स है वो हम डिसाइड करेंगे, जो फॉन्ट यूज़ होना है इसके ऊपर वो हमने डिसाइड करना है, जो मेन्यू कैसे बनना है वो सारा कुछ हमने डिसाइड करना है। और कैसे डिसाइड करना है, वेल एक बार आप ऐड करोगे कोई भी थीम अपने Shopify स्टोर के ऊपर, फिर उसके बाद वो यहाँ पर आपके इंस्टॉल हो जाएगा। Once that theme is installed ना, उसको आप फिर कस्टमाइज़ कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पर कस्टमाइज़ कर सकता हूँ, ये मेरा पब्लिश्ड थीम है। जो बाकी जो थीम्स है I can add ten themes also, मैं जितने थीम्स चाहूँ ये ऐड करता रहूँगा और उनको मैं कस्टमाइज़ कर सकता हूँ। अगर कोई थीम को मैं पब्लिश करना चाहता हूँ तो मैं पब्लिश दबा दूंगा, ठीक है। ये जैसे मेरा करंटली पब्लिश थीम है। तो हम शुरुआत करते हैं कस्टमाइजेशन को लेकर, आपको समझाता हूँ बेसिकली कैसे काम करता है। मैं शुरुआत हमेशा ना थीम सेटिंग्स के साथ करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आके आप अपना लोगो सेट कर सकते हो, ठीक है। फिर आपके जो कलर्स हैं, कलर्स यहाँ पर आप डिसाइड कर सकते हो क्या क्या एक्सेंट्स, डिफरेंट डिफरेंट एक्सेंट होते हैं डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों में। जैसे येलो वाला मेरा बैकग्राउंड ग्रेडियंट है, जैसे आप देख रहे हो ब्लू ग्रीन वाला एक्सेंट है वो इसके लिए यूज़ हो रहा है ग्रेडियंट के लिए। फिर एक्सेंट वन जो रेड वाला है वो भी मेरा कई चीज़ों में यूज़ हो रहा है, आई थिंक बटन्स वगैरह में यूज़ हो रहा है। और फिर ये जो ग्रे सा बैकग्राउंड है, अगर देखोगे इसका भी एक देखो बैकग्राउंड वन है, वो उसका बैकग्राउंड ऐसे है। तो अब सारी सारी चीज़ें जो होती है ना, टोटल सात आठ चीज़ें हैं, उनका आप बेसिकली कलर्स अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हो, ठीक है। और कलर्स आपने चूज़ कर लिया, उसका बाद होगा टाइपोग्राफी, उसके अंदर फॉन्ट्स आप चूज़ करोगे, हेडिंग्स, हेडिंग्स जो आपके जैसे ये हेडिंग है, ये हेडिंग है, और बाकी जो टेक्स्ट फॉन्ट होता है ना आपका जो भी सारे यूज़ होना है वो सारे फॉन्ट्स, ठीक है। और उसके अलावा भी आप बहुत कुछ और जैसे आप देख सकते हो बटन्स कैसे करना है, प्रोडक्ट कार्ड्स, इन सब के ऊपर भी आप कस्टमाइजेशन कर सकते हो, ऑल्दो ये ऑप्शनल होते हैं, ठीक है। मेनली जो काम करना होता है लोगो, कलर्स और टाइपोग्राफी आपने कर लिया, ठीक है, डन। फिर उसके बाद अपन क्या करेंगे, चेकआउट के ऊपर भी काम करना बनता है, क्योंकि चेकआउट के ऊपर आपने अपना लोगो वगैरह तो सेट करना ही होगा, ठीक है। अगर आप Shopify का चेकआउट यूज़ करो तो, अगर आप सीओडी फॉर्म ही यूज़ कर रहे हो, प्रीपेड ऑर्डर्स ले नहीं रहे हो, सिर्फ सीओडी फॉर्म यूज़ करो, फिर तो इसकी भी करने की ज़रूरत नहीं है। एक बार आपका ये हो जाए, फिर उसके बाद हम जाएंगे सेक्शंस के अंदर। सेक्शंस में शुरुआत होती है। अब देखो हम होम पेज के ऊपर आए ना, तो आपको होम पेज के सारे सेक्शंस यहाँ पर दिख रहे हैं, ठीक है। जैसे ये मल्टी कॉलम है, इसके अंदर मेरे को दिख रहे हैं तीन आइकन्स मैंने डाले हैं, देखो तीन आइकन्स, इस पर क्लिक करूंगा, यहाँ पर ये राइट साइड पे आ जाएगा खुला हुआ। इसके अंदर मैं जो टेक्स्ट, डिस्क्रिप्शन और आइकन चेंज कर सकता हूँ। और बोलेगा सर ये आइकन वगैरह कैसे बनाए, आपका इतना कस्टमाइज से चीज़ कैसे है, क्योंकि मेरा जो लोगो भी है ये ब्लू और ये सब सेम, ये जो लीफ सा बना हुआ है, सारी चीज़ें, ये सेम चीज़ हमने आइकन में यूज़ की है। वेल ये सब चीज़ें मैंने अपने कैनवा में बनाया ना, ये सेम कलर्स की मुझे पता है, जो कलर्स मैं यूज़ कर रहा हूँ वो मैंने थीम में सेट किए हैं, वही सेम कलर्स मैं इसमें भी यूज़ करता हूँ जब मैं कैनवा में आइकन्स वगैरह डिज़ाइन कर रहा हूँ। मस्त नहीं है। तो ऐसे करके ये जो ये मल्टी कॉलम हो गया, ये हमारा फुटर हो गया। फुटर के अंदर भी अगर आप देखो, देखो एक इमेज है, मेरे पॉलिसीज़ हैं, कॉन्टैक्ट वाला सीन है, यहाँ पर टेक्स्ट वगैरह डाला हुआ। फिर उसके बाद जब ऊपर जाओगे तो देखो ये मैंने एक वो डाला हुआ है, कलेक्शंस का लिस्ट डाला, फीचर्ड कलेक्शन जैसे यहाँ पर है, तो यहाँ पर ये डाल दिया। फिर उसके बाद एक ये बैनर सा डाल दिया, इमेज बैनर, उसके ऊपर लाइक जो भी टेक्स्ट लिखना चाहते हो आप लिख सकते हो। लाइक आप बहुत सारे एलिमेंट्स, आप कोई भी लाइक सेक्शन वगैरह ऐड करोगे ना यहाँ पे, हर एक चीज़ एक सेक्शन बन जाता है। जैसे ये एक सेक्शन है, फिर ये जो कार एसेंशियल्स, ये एक सेक्शन है। और ये सेक्शंस क्या हैं, आप ऐड सेक्शन करोगे या देखो featured collection, featured product, rich text, image with text, ये सारे सेक्शन, स्लाइड शो, सब कुछ आप सेक्शंस डाल सकते हो और उसके अंदर अपने हिसाब से लाइक कंटेंट आप भर सकते हो जो आपको भरना है, जैसे आपको दिखाना है। मैं रिकमेंड करूंगा गाइज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग हैक यूज़ करने का, ठीक है। और इससे एक्चुअली मुझे खुद भी आइडियाज़ आते हैं। लाइक जब आप Shopify के थीम स्टोर पे जाओगे ना, मैं आपको क्विकली दिखा देता हूँ। थीम्स वाले पेज पे जाना, यहाँ पे, यहाँ पर आप नीचे स्क्रॉल करके जो होता है ना विजिट द थीम स्टोर, उस पर जब क्लिक करोगे ना तो Shopify के आपका थीम्स दिखने लग जाएंगे। ये देखोगे Shopify के थीम स्टोर के ऊपर ना अगर आप जाओगे ना फ्री थीम्स में तो आपको बारह थीम्स दिखेंगे। मैं क्या रिकमेंड करता हूँ ना, जैसे स्पॉटलाइट थीम मान लो आपको अच्छा लग रहा है तो आपने स्पॉटलाइट थीम खोलो और देखो ज़रा इन लोगों ने जो डेमो थीम है ना इसको कैसे करके बना के रखा है, ठीक है। आप जो होता है ना इनका जो व्यू डेमो स्टोर होता है उस पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको डेस्कटॉप पर कैसे लिख रहा है और मोबाइल पर कैसे लिख रहा है सारा क्लियरली दिख जाएगा, ठीक है। और फिर देखो इनके क्या एलिमेंट्स, अब जैसे ये बहुत ही सिंपल से उन्होंने रखा है, इसके अंदर बस होम पेज के ऊपर कुछ प्रोडक्ट्स हैं और यहाँ पर आपका एक टेक्स्ट सा एलिमेंट ब्लॉक सा आ गया। फिर आप देखोगे प्रोडक्ट पेज इन्होंने कैसे बनाया, आप देखोगे अच्छा प्रोडक्ट पेज ऐसे करके इन्होंने बनाया, एकदम ही सिंपल सा रखा है। ओके, ये तो कुछ ज़्यादा ही सिंपल हो गया, लेकिन हम थोड़ा बैक जाते हैं, हम जाते हैं किसी और थीम का देखना जो इसमें थोड़े और एलिमेंट्स होते हैं। अब हम जैसे रिफ्रेश वाले थीम के अंदर जाते हैं, यहाँ पर ज़्यादा एलिमेंट्स हमको देखने को मिलेंगे, यहाँ से और आइडियाज़ अपने आने के लग जाएंगे कैसे करके। देखो इन्होंने एक इमेज सा डाल के रखा है यहाँ पे, फिर यहाँ पर एक इन्होंने वाइट बैकग्राउंड के साथ ऐसे करके टेक्स्ट लिखा है और साथ में बटन है। फिर उसके बाद इन्होंने एक फेवरेट स्किन केयर यानी बेसिकली फीचर्ड कलेक्शन सा रखा हुआ है। फिर उन्होंने यहाँ पर कुछ आइकन्स के साथ टेक्स्ट लिखा है, जैसे मैंने आइकन्स डाले थे ना वो तीन, इन्होंने बेसिकली लोगोज डाले हैं, आइकन इमेज डाल सकते हो कोई भी, तो इन्होंने इमेज के साथ टेक्स्ट लिखा है। फिर उस आप बेसिकली ना आप you are not looking at the actual content, आप देख क्या देखना चाहते हो, कैसे सेट किया है ना सारा कुछ। अब देख सकते हो एक, एक फोटो है, फिर उसके बाद एक वाइट बैकग्राउंड के साथ इन्होंने एक हेडलाइन है और एक डिस्क्रिप्शन है और एक बटन है, हेयर बॉडी फेस ऐसे करके दिखाया इन्होंने। फिर नीचे सारे के सारे प्रोडक्ट्स फिर से दिखा दिए हैं। फिर उसके बाद इन्होंने वाई चूज रिफ्रेश का एक सेक्शन रखा है, यहाँ पर फिर से एक आइकन्स की लिस्ट है, ये भी कस्टमाइज्ड आइकन्स इनके पास। फिर उसके बाद यहाँ पर इन्होंने ब्लॉग पोस्ट लिखे हैं और यहाँ पर पूरा का पूरा ऐसे फुटर इनका बन गया। बहुत ही क्लीन है, बहुत ही अच्छा। बट ये देखकर ही ना आपको आइडियाज़ आ जाएंगे। जैसे आपने अगर मान लो ब्लू की जगह कुछ और कलर स्कीम चूज़ किया, उसको लेकर आप बैठोगे और अपने प्रोडक्ट्स को अपनी इसके हिसाब से सेटअप करोगे जैसे इन्होंने किया हुआ है, ठीक है। और कई कई एलिमेंट्स उठा सकते हो, जैसे आप चाहते हो चलो ये वाला नहीं, नहीं डालना मुझे, ठीक है, लेकिन मेरे को मान लो ये वाला सेक्शन बहुत पसंद है तो अपने थीम के ऊपर ये वाला सेक्शन डालने की कोशिश करूंगा। और अगर मुझे ऐसे ही चाहिए ना, ये करना बहुत ईजी होता है। अब जैसे मैं यहाँ पर गया ना, मैंने ऐड सेक्शन करके इमेज विद टेक्स्ट होता है वो वाला सेक्शन डाला है। अब देखो ये ऐसे करके आ जाता है। यहाँ पर मैं इमेज डाल सकता हूँ, यहाँ पर टेक्स्ट डाल सकता हूँ, यहाँ पर एक बटन डाल सकता हूँ और सिमिलर जैसे इन्होंने सेटअप किया वैसे करके हो जाएगा। तो गाइस जैसे आप देख सकते हो सारा कुछ ना एकदम क्लिक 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 है, आपको बस चीज़ें डिसाइड करनी है कैसे करके आपने लगाना है और बस उसको लेकर लगे रहना है। ऐसा मैं रिकमेंड करूंगा आप दो चार घंटे ना थीम के साथ खेलो, देखो क्या क्या सेक्शंस है, रिच टेक्स्ट क्या होता है, फीचर्ड कलेक्शन क्या होता है, इमेज विद टेक्स्ट में क्या आता है, और कलर्स के साथ खेलो, फॉन्ट्स के साथ खेलो, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें ट्राई करो। देखो यार, अगर आपका स्टोर लॉन्च नहीं हुआ, अभी कोई देख तो रहा नहीं है, कोई ट्रैफिक आ नहीं रहा आपके स्टोर के ऊपर, खेलो ना उसके साथ थोड़ा सा, फ्यू आवर्स खेलोगे आपको पता लग जाएगा अच्छा मल्टी कॉलम में मैं ऐसे इमेज आइकन वगैरह दिखा सकता हूँ, आपको पता लग जाए इमेज बैनर के ऊपर एक पूरा फुल स्क्रीन इमेज दिखा सकता हूँ, उसके ऊपर टेक्स्ट डाल सकता हूँ, और फिर उसका डिसाइड कर सकते हो क्या आपने एक्चुअल टेक्स्ट जो होगा, ऐसे इसमें मैंने क्या कॉपी जो लिखा है वी गॉट योर बैक, यानी बैक वाले प्रोडक्ट्स को लेकर वी गॉट योर बैक में डाला, तो एक कॉपी भी बना सकते हो अपने हिसाब से कि क्या आपने हेडलाइंस, क्या सब हेडलाइंस, क्या कंटेंट बनाना है। और ज़्यादा कंटेंट लिखने वाला होता नहीं यार, अगर आप ओवरऑल कंटेंट देखोगे ना, एक, एक ये छोटा सा कंटेंट पीस है, फिर एक ये छोटा सा है वी गॉट योर बैक वाले, एक ये छोटा सा है, एंड बस यही है। बाकी तो सारे आइकन्स और बाकी सारे कलेक्शंस ही हैं जो डिस्क्राइब किए हुए हैं। ऑब्वियसली इससे बहुत अच्छी और थीम और बहुत अच्छा डिज़ाइन भी बनाया जा सकता है, ठीक है, लेकिन ऐसा है कि अभी के लिए ये काफ़ी है। हम लोग क्या करने वाले हैं ना, हम लोग जब नीश स्टोर भी करेंगे इस, इसी Bizathon के ऊपर, ठीक है, तो जब मैं नीश स्टोर बना रहा हूँ ना, उसके अंदर आपको और क्लैरिटी मिल जाएगी कि अच्छा क्या क्या एलिमेंट्स होते हैं, कैसे करके डिज़ाइन करना है, तो उसको लेके भी काम करेंगे बाद में। और फिर मैं आपको ना वो दिखाना चाहता हूँ, जैसे प्रोडक्ट पेज वगैरह कैसे डिज़ाइन किया है। अब प्रोडक्ट पेज मेरा सिंपल है, प्रोडक्ट इन्फॉर्मेशन आ गया, यहाँ पर टाइटल आ गया, यहाँ प्राइस आ गया। अब आप देख सकते हो जैसे ये फॉर एग्जांपल ये पूरा का पूरा लिखा हुआ है, ये डिस्क्रिप्शन ही है। यहाँ पर मैंने इमेज कैसे डाला, अब इमेज डालने के लिए मैंने क्या करना है, सिंपल मैंने जाना है कॉन्टेंट के अंदर फाइल्स हैं, फाइल्स के अंदर मैंने अपलोड कर देना ये वाला इमेज। ये वाला इमेज कहाँ बना है, कैनवा के ऊपर, आप लोगों को पता ही है। फिर फाइल्स के ऊपर जाके आप देख सकते हैं मैंने इमेज अपलोड किया हुआ है, फाइल्स के ऊपर अपलोड कर देना ये वाला इमेज, फिर इसका कॉपी लिंक कर लिया, कॉपी लिंक करके यहाँ पर मैंने क्या करना है, ऐड ब्लॉक करना है। ऐड ब्लॉक करके कस्टम लिक्विड होता है वो वाला ब्लॉक यहाँ पर ऐड करना है, इमेज का जो कोड होता है वो मैंने डाल दिया, ठीक है, विद द लिंक जो कॉपी किया था मैंने यहाँ से फाइल्स वाले सेक्शन से। तो ये आपका इमेज आ गया, ऐसे करके आप इमेजेस डाल सकते हो। बाकी ये जो इमेजेस हैं यार, ये तो आप डिस्क्रिप्शन के अंदर बाय डिफॉल्ट ही आती हैं, ठीक है। ये हम चाहते हैं हर पेज के ऊपर है, ये जो बेस्ट क्वालिटी टेस्टेड है, इसलिए इसको वन टाइम ऐसे करके हम कोड में डाल देते हैं। बाकी ये जो डिस्क्रिप्शन है ये तो यार आप ऑब्वियसली Shopify प्रोडक्ट पेज के डिस्क्रिप्शन के अंदर इमेजेस जिफ्स डालना वो तो भाई पॉइंट एंड क्लिक ही होता है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अब जैसे ये वाले हैं, ये कोलैप्सिबल रोज होते हैं, देख रहे हो आप कोलैप्सिबल रोज, आप एड ब्लॉक करके ना कोलैप्सिबल रोज डाल सकते हो, रेटिंग डाल सकते हो, आइकन्स डाल सकते हो, आप कुछ भी डाल सकते हो। इनफैक्ट इन्होंने तो खुद आइकन भी टेक्स्ट डालना शुरू कर दिया है, लाइक पहले तो हम कस्टम लिक्विड था ना, अब आप एक्चुअली आइकन्स विद टेक्स्ट भी डाल सकते हो। ये देखो है, ये हेडिंग, ये देखो, ये देखो तीन आइकन ऑलरेडी आ गए हैं। तो ये जो मैंने किया ये पूरा इमेज बनाने वाला सीन, ये मैंने पहले किया था, इसका एक्चुअली कोई मीनिंग भी नहीं, क्योंकि आप इसके थ्रू ही सेटअप कर सकते हो सब कुछ, मस्त नहीं है। यहाँ बस अपना आइकन चेंज कर देना, जो भी आपको आइकन दिखाना है, और यहाँ पर एक हेडिंग डाल देना, और ये आप ड्रैग ड्रॉप करते हुए देखो ऐसे करके ड्रैग ड्रॉप करके बाय बटन के नीचे मान लो डाल देना ऐसे करके, ये देखो तो ये क्या दिखेगा, अब, अब आप देख सकते हो, देखो ऐसे टाइप का आ जाएगा, ठीक है। तो अपने हिसाब से लाइक आप सेट करो, ठीक है, डिज़ाइन करो। अगेन प्रोडक्ट पेज के ऊपर भी ज़्यादा कुछ नहीं होता यार, सिर्फ ये कुछ कुछ ऊपर वाले एलिमेंट्स होते हैं, नीचे मैंने वही सेम तीन आइकन रखे हैं, यहाँ पर बस एक ब्लॉक रख दिया अलग से, this is a rich text block, इसके अंदर ऑर्डर ओके प्लीज़, यहाँ मैंने बोल दिया कि हम लोग बहुत सालों से काम करें तो आप ट्रस्ट कर सकते हो हमें। बाकी तो ये फुटर वगैरह सिमिलर सा ही है पहले ऐसा। तो जैसे आप देख सकते हैं ये अपना प्रोडक्ट पेज होगा, और कार्ट यार मेरा, मेरा कार्ट सिंपल है, मेरा कार्ट पेज जो होता है वो सी ओ डी फॉर्म होता है, और मेरा चेकआउट जो पेज होता है वो भी Shopify का यूज़ नहीं हो रहा क्योंकि मेरा सी ओ डी फॉर्म ही चेकआउट है। तो इस केस में लाइक मेरे को वो सब भी कस्टमाइज़ नहीं करना पड़ा। अगर मुझे करना होता मैं थीम सेटिंग्स के जा, अंदर जाके जो कार्ट वाला पेज है और जो जैसे पॉपअप नोटिफिकेशन चाहिए या फिर ड्रॉअर चाहिए या पेज चाहिए वो सिलेक्ट कर सकता हूँ। फिर मैं यहाँ पर चेकआउट पेज को कस्टमाइज़ कर सकता हूँ। ये सारी सारी चीज़ों को लेकर यार कस्टमाइज़ कर सकते हो। ये पूरा का पूरा थीम है ना आपके हाथ में है और सारा आप क्लिक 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 करके कर सकते हो। मैं आपको बता सकता हूँ अगर आपने कुछ घंटे यहाँ पर लगा दिए ना और आपने कभी भी Shopify का ये थीम एडिटर यूज़ नहीं किया हुआ, आप कल तक आपको प्रॉपर यूज़ करना आ जाएगा, एज लॉन्ग एज वो कुछ घंटे लगाओ आप, बस इतना ही मैं माँगता हूँ। और आप देखोगे आप क्या मस्त मस्त से वेबसाइट्स ऐसे बना सकते हो Shopify के ऊपर, और आपको खुद प्राइड फील हो गया यार आपने क्या खुद का कस्टमाइज एक वेबसाइट बनाया है, उसकी फीलिंग भी अलग है और साथ में जो आपके विजिटर्स होंगे उनको भी अच्छी फीलिंग है कि एक अच्छा वेल डिजाइन वेबसाइट है जहाँ से वो खरीद रहे हैं। चलो फिर जाओ ऑनलाइन स्टोर थीम्स के अंदर और थीम्स के साथ खेलना शुरू हो जाओ, स्टोर को डिज़ाइन करो।
सीओडी फॉर्म की सेटिंग्स के बारे में बात करते हैं। बहुत सिंपल होते हैं इनके सेटिंग्स और विजिबिलिटी वगैरह सेटअप करना। इसके अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है, आपको जो ऐड टू कार्ट वाला जो बटन होता है ना, Shopify का फंक्शनैलिटी होता है, उसको रिप्लेस करना है विद सीओडी फॉर्म। यानी जब बंदा ऐड टू कार्ट करेगा तो actually order now cash on delivery वाला फॉर्म खुल जाएगा। और जो सेकंड ऑप्शन होगा उसके पास, that will be to do a prepaid order via checkout. तो Shopify का जो चेकआउट फंक्शनैलिटी होगा वो हम यूज करेंगे फॉर जस्ट प्रीपेड ऑर्डर्स। तो Shopify के अंदर सीओडी प्लगइन वगैरह नहीं होगा डाला हुआ, एंड जो उसका सीओडी फंक्शनैलिटी होगा वो हैंडल होगा सीओडी फॉर्म के द्वारा। तो हम क्या करने वाले हैं, सीओडी फॉर्म के सेटिंग्स करने वाले हैं, उसको विजिबल करने वाले हैं, और जो फॉर्म का एक्चुअल सेटअप है फॉर्म बिल्डर में जाके होता है उनके, और फॉर्म बिल्डर में जाके आप इनके डिफरेंट डिफरेंट फील्ड्स उनको सेट कर सकते हो और उनके अंदर आप रिक्वायर्ड फील्ड्स डाल सकते हो और ऐसे करके एग्जैक्टली आपका फॉर्म बन के आ जाएगा। अब आपको फॉर्म के जो वैलिडेशन वगैरह होती है ना कि फोन नंबर टेन डिजिट्स का ही होना चाहिए और एड्रेस मिनिमम इतने कैरेक्टर्स का होना चाहिए और ये सारी चीजें मैं आपको यहाँ पर लिस्ट करके करके दिखा देता हूँ क्या क्या वैलिडेशन आप डाल सकते हो, जिससे आपका फॉर्म जब कोई भरे तो ढंग से भरे। जब बंदा कोई चेकआउट वगैरह करे और बंद करने की कोशिश करे फॉर्म को, हम डाउन सेल भी डाल सकते हो। और साथ में अगर आप चाहते हो अपसेल्स डालना, यानी जब कोई चेकआउट कंप्लीट करे तो अपसेल आ जाए तो वो भी आप दिखा सकते हो। ऑल्दो मैं रिकमेंड करूंगा स्टार्टिंग में आप स्टार्ट करो without any upsells, simple plain vanilla रखो और उसके बाद बाद में अपन चेंजेस करेंगे और अपना एओवी बढ़ाने की कोशिश करेंगे।
अब इसकी जो सेटिंग्स होती है ना फॉर्म की, वो मैं आपको बता देता हूँ। ऐसे करके होता है, पॉपअप फॉर्म होता है, हमने ऐसे करके बनाया order now dash cash on delivery, इसमें टेक्स्ट कलर, बैकग्राउंड कलर ऐसे आप देख सकते हो, राउंडेड कॉर्नर्स वगैरह किए हुए हैं। फिर उसके बाद बाकी विजिबिलिटी मैं आपको दिखाता हूँ, एनेबल किया हुआ है होल स्टोर, डिसेबल फॉर्म किया हुआ है बाकी सब पेजेस एक्सेप्ट कार्ड ड्रॉअर। और मैंने, क्योंकि मैंने प्रीपेड बटन अभी के लिए हाइड किया हुआ है, मेरा रेजर पे के साथ मैंने इंटीग्रेट नहीं करना, मैंने Shopify का चेकआउट रखना ही नहीं है, तो मैंने सारा कुछ हाइड किया हुआ है। अगर मुझे Shopify का चेकआउट रखना होता तो मैं क्या करता, मैं हाइड बाय now button ना करता। अगर आप चाहते हो कि वो जो एक, एक ऐड टू कार्ट का बटन हो और उसके नीचे pay now and get ten percent off या हंड्रेड रुपीज़ ऑफ वो वाला चाहते हो, तो इसमें ऐसे करके पूरे स्टेप बाय स्टेप लिखा है, इनका आर्टिकल रहता है हेल्प डॉट टिस्लो डॉट कॉम पर आप जाओगे, उसमें प्रीपेड जब आप सर्च करोगे हेल्प सेंटर में तो आपको ये आर्टिकल दिख जाएगा। इसके अंदर मेंशन किया हुआ है add an automatic discount to Shopify admin, पहले अमाउंट ऑफ ऑर्डर का डिस्काउंट कोड बनाना है, ये वाला आपको डिसेबल Shopify ऑटोमेटिक डिस्काउंट करना है एडवांस सेटिंग्स में जाके, फिर उसके बाद हाइड बाय now button को अनचेक करना है, और फिर उसके बाद ये कोड को पेस्ट करना है और फिर उसके बाद Shopify चेकआउट बटन भी आप ऐड कर सकते हो to the order form. And ये ऐसा है कि ये आप ऑब्वियसली रख सकते हो अगर आप चाहो तो, अगर आपके पास प्रीपेड ऑर्डर, लाइक कई लोगों के पास रेजर पे वगैरह होता है तो वो प्रीपेड ऑर्डर लेना चाहते हैं तो वो ये वाला सिस्टम लगा सकते हैं। अगर नहीं है किसी के पास प्रीपेड और सिर्फ सीओडी ही है तो वो भी ऑप्शन है। जैसे अभी करेंटली मैं इस स्टोर के ऊपर सिर्फ सीओडी के साथ ट्राई कर रहा हूँ। ट्रैकिंग वाले के अंदर मैंने अपने पिक्सल्स और गूगल टैग और एनालिटिक्स का सिस्टम डाला हुआ है यहाँ पे। फिर उसके बाद एडवांस के अंदर जाके ये मेरी सेटिंग्स हैं, ठीक है, आप देख सकते हैं। आप बाद में अगर आप वन क्लिक अपसेल्स वगैरह डालना चाहते हैं या फिर ऑर्डर बम्प्स करना चाहते हैं कि एक टिक सा आ जाता है ऑर्डर फॉर्म के ऊपर ही, अगर आप चाहते देना कि for fifty for hundred rupees more you will get one year extended warranty या कुछ ऐसे करके करना चाहते हैं तो वन टिक अपसेल भी आप ऑर्डर ऑर्डर फॉर्म के ऊपर ही आ जाता है। और डाउन सेल्स ऐसे करके होता है कि बंदे को ना डिस्काउंट दिख जाता है। एंड इसमें आप क्या कर सकते हो, फिक्स्ड अमाउंट, जैसे मैं दिखाना चाहता हूँ मैं फिफ्टी रुपीज़ का डिस्काउंट दूंगा सबको। आ, तो ऐसे करके hold on you have just unlocked a special discount. तो अब क्या होगा, अब जब जब कोई चेकआउट करने की कोशिश करेगा, जैसे यहाँ पर जाएगा कोई, ठीक है, बंदा ने मान लो यहाँ से फॉर्म खोलने के बाद वो बंद कर देता है इसको, तो ऐसे करके दिख जाएगा। और बंदा जब कंप्लीट ऑर्डर करेगा तो उसको पचास रुपये का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो ऐसे करके उसको डिस्काउंट दिख जाएगा तो वो चांस है वो खरीद लेगा। ये काम करता है। आप ये भी कर सकते हो कंपैरिजन करना कि आपने एक हफ्ता सीओडी फॉर्म चला के देखा और देखा कि कितने ट्रैफिक था और कितना कन्वर्जन था। फिर एक हफ्ता सीओडी फॉर्म ऑफ करके देख लो और देख लो कि Shopify का चेकआउट कितना कन्वर्ट कर रहा है। लेकिन जब Shopify का चेकआउट आप करोगे उस समय आपको एक चीज़ का मेक श्योर करना है कि आप जो ये एप्लीकेशन होता है ना, इनका एडवांस कैश ऑन डिलीवरी का इनेबल कर देना। सेटिंग्स के अंदर पेमेंट मेथड्स के अंदर जब आप जाओगे तो आप ये manual payment method cash on delivery activate कर लेना।
अगर आप एकदम नए हो दिस बिजनेस, तो बहुत सारे पेमेंट गेटवेज अभी करेंटली एप्लीकेशंस ले नहीं रही है as of recording this video. लेकिन अगर आपके पास ऑलरेडी पेमेंट गेटवे है, आप रीच आउट कर सकते हो to all the payment gateways, like Paytm payment gateway होता है, रेजर पे होता है, पेयू होता है, बहुत सारे पेमेंट गेटवेज है। आप रीच आउट करो उन लोगों को अगर आप ऑनबोर्डिंग अभी करना चाहते हो, क्या वो नए क्लाइंट्स ले रहे हैं, और एक बार आपको पेमेंट गेटवे मिल गया फिर आप ये वाला पूरा सिस्टम बना सकते हो। तो जब कस्टमर चेकआउट कर रहा होगा थ्रू प्रीपेड, वो आपका पेमेंट गेटवे के थ्रू पेमेंट जब करेगा, आपको एक इसमें एडवांटेज क्या होता है, आपका कैश फ्लो नहीं अटकता, क्योंकि सीओडी में तो ऐसा होता है ना कि कस्टमर ने एक्चुअली जब पैसे दिए वो तो तब देगा ना जब ऑर्डर डिलीवर होगा, उसके भी फ्यू डेज के बाद आपके अकाउंट में आए। इसमें क्या होता है, ऑर्डर भेजने से पहले ही आपके पास पैसे आ गए, है ना, तो कस्टमर ने पे कर दिया। मतलब ऑब्वियसली अब पेमेंट गेटवे भी एक दिन लेता है देने में। रेजर पे ने डेली सेटलमेंट्स भी शुरू कर दिए बाय द वे कि आज ही पेमेंट आया और आज ही आपके पास आ जाएगा। बट जब ऑर्डर आप प्लेस कर रहे होगे, जब कोई प्रीपेड ऑर्डर का ऑर्डर आप प्लेस कर रहे होगे ऑन क्लाउड, उसका तरीका थोड़ा डिफरेंट होता है। वो आपको प्रीपेड ऑर्डर्स वाले टैब में जाके वहां पर आपको दिखेगा कि क्या क्या आपका प्रीपेड ऑर्डर्स है, वहां पर आपको पे नाउ करना होता है, और जब आप ऑर्डर के लिए पे करोगे उसके बाद जाके वो ऑर्डर शिप होगा। सीओडी में तो बस आपने अप्रूव कर दिया और वो ऑर्डर चला गया, आपको कहीं से कोई आपकी जेब से कोई पैसे नहीं गए। लेकिन प्रीपेड ऑर्डर्स के लिए आपको पहले पे करना पड़ेगा फॉर दी ऑर्डर और तब जाके वो शिप होगा। लेकिन आपका रिस्क बहुत कम हो जाता है क्योंकि आरटीओ का चांस बहुत कम होता है उसमें, और साथ में क्या होता है आपको ऑलरेडी पैसे मिल चुके हैं, ठीक है, आपको वेट नहीं करना पड़ रहा फॉर मनी। तो बहुत सारे एडवांटेजेस होते हैं, आप ट्राई करो ये वाला बटन वाला तरीका, डिस्काउंट देने का तरीका, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग प्रीपेड ऑर्डर करें आपके स्टोर के ऊपर। अब हम बात करने वाले पिक्सल्स कैसे करके हम सेटअप कर सकते हैं अपने स्टोर के ऊपर। और पिक्सल्स बहुत ज़रूरी है क्योंकि वहीं से हम ट्रैक कर सकते हैं कि कौन से कस्टमर ने कब परचेज किया हमसे। सारे जो आप एडवर्टाइजिंग करने वाले हो तो कौन से एड से आपको सेल्स आ रहे हैं, किससे नहीं आ रहे, क्या परफॉर्मेंस आ रहा है, वो सब पिक्सल से ही आप ट्रैकिंग कर सकते हो। तो इसलिए हमको फेसबुक पिक्सल, गूगल पिक्सल और हम इसमें शेयर चैट करके एक एप्लीकेशन होता है उसका भी पिक्सल डाल सकते हैं। तो इन सब प्लेटफॉर्म्स के ऊपर जब हम एडवर्टाइज करेंगे और इनका पिक्सल हमारे स्टोर के ऊपर इंस्टॉल्ड है तो हम प्रॉपर ट्रैकिंग कर पाएंगे। और दूसरा जो आपको करना है, गूगल का सेल्स चैनल इंस्टॉल करना है और उससे भी आप गूगल का पिक्सल सेटअप कर सकते हो। जो आपका शेयर चैट वाला जो पिक्सल है उसका थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसीजर है, बट उनका भी यहाँ पर एक ट्यूटोरियल आर्टिकल है और आप शेयर चैट सपोर्ट पे बात कर सकते हो, जिससे वो आपको हेल्प कर सकते हैं पिक्सल इंस्टॉल करने के लिए। पिक्सल इंस्टॉलेशन सिर्फ एक वन टाइम प्रोसेस होता है, एक बार आपने वो कर दिया तो आपके वेबसाइट पे सारा ट्रैकिंग चलता रहेगा खुद ब खुद। तो वो वन टाइम एफर्ट डालने का मांगता है। यार पिक्सल्स वगैरह इंस्टॉल कर रहे हैं, फिर फेसबुक पेज वगैरह भी तो अपना सेटअप होगा ना। आपको फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम पेज और साथ में जो गूगल शॉपिंग का होता है, गूगल मर्चेंट सेंटर, वहां पर भी अकाउंट क्रिएट करके वहां पर भी अपना सिंक करना होता है। और जो फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज है वो सेटअप करना बहुत ही ईजी होता है। आप अपने फेसबुक के बिजनेस मैनेजर से भी कर सकते हो, आप अपने पर्सनल प्रोफाइल से जाकर भी कर सकते हो। मैं रिकमेंड करता हूँ बिजनेस मैनेजर के अंदर जाके आप अपना पेज सेटअप करो। देखो इंस्टाग्राम का अकाउंट क्रिएट करना तो बहुत ईजी है, इंस्टाग्राम ऐप के थ्रू आप कर सकते हो, लेकिन फेसबुक पेज का करने के लिए मैं रिकमेंड करता हूँ बिजनेस मैनेजर के थ्रू करना। बिजनेस मैनेजर के थ्रू ही आपने अपने एड्स भी चलाने हैं और वहीं से अपना पेज भी कंट्रोल करना है। तो अगर आप अपने स्टाफ को एक्सेस देना चाहते हो एड्स मैनेज करने के लिए, कमेंट्स हैंडल करने के लिए, तो वो सब चीजें भी आप कर सकते हो। और बिजनेस मैनेजर के थ्रू पेज क्रिएट करना बहुत ही ईजी होता है। मैंने प्रोफाइल पिक्चर का पहले आपको कैनवा के ऊपर बता दिया था, जो आइकन होगा हमारा वही प्रोफाइल पिक्चर होगा और जो कवर होगा वो भी कैनवा के अंदर डिजाइन करना बहुत ईजी है। कैनवा के अंदर टेम्पलेट्स आते हैं, वो हम यूज करेंगे। अगर आप गूगल के थ्रू यूट्यूब एड्स रन करना चाहते हो तो यूट्यूब चैनल क्रिएट करना भी बहुत ही एक सिंपल प्रोसीजर होता है।
गूगल करना क्रिएट यूट्यूब चैनल, यहाँ पर ये सपोर्ट आर्टिकल आ जाता है। अपने को एक ब्रांड अकाउंट बनाना है तो नीचे स्क्रॉल करके create a channel with business name, तो यहाँ गो टू चैनल लिस्ट पे जाना है अपने को। गूगल अकाउंट पे अपन लॉग्ड इन होने चाहिए। यहाँ पर आके एक ऑप्शन आता है क्रिएट ए चैनल, वो अपन ने क्लिक किया। यहाँ पर अपन नाम देंगे चैनल का ओके प्लीज़, एंड इसको हमने क्रिएट कर लिया। पहला स्टेप होगा अपने को कस्टमाइज करना है चैनल। यहाँ ब्रांडिंग पे जाएंगे, ब्रांडिंग पे अपलोड करेंगे अपना प्रोफाइल पिक्चर। प्रोफाइल पिक्चर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है क्योंकि वो हर जगह दिखता है। वो बैनर इमेज और वीडियो वाटरमार्क अपन खाली भी छोड़ सकते हैं क्योंकि मेजोरिटी लोग अपने चैनल पे नहीं आने वाले हैं, वो लोग हमारे सीधे वीडियो एड्स देखने वाले हैं। पब्लिश कर दिया। ए, क्या बोलते, यूट्यूबर बन गया अपन, लेकिन कोई सब्सक्राइबर नहीं है।
अब शेयर चैट जो है ना वो एक रीजनल प्लेटफॉर्म है, यानी वहां पर जो लोकल इंडियन लैंग्वेजेस होते हैं ना उसके अराउंड कंटेंट होता है। यानी वहां पर आप इंग्लिश में नहीं करोगे, हिंदी, कन्नड़ा, तेलुगु और उन्हीं रीजन्स के लोगों को टारगेट करोगे विद those languages. तो उसका जो एडवर्टाइजिंग होगा उसका आपको अलग से क्रिएटिव्स बनाने पड़ेंगे, उसको लेके मैं बाद में बात करता हूँ। अभी के लिए बस आप पिक्सल इंस्टॉल कर लो।
फेसबुक और गूगल पिक्सल इंस्टॉल करने के लिए आपको फेसबुक और गूगल सेल्स चैनल अपने Shopify स्टोर के साथ कनेक्ट करना है। यहाँ पर जब आप सेल्स चैनल पे क्लिक करके यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आ जाते हैं, आप यहाँ पर गूगल और फेसबुक देख सकते हैं या फिर आप ऑल रिकमेंडेड सेल्स चैनल्स पे भी जा सकते हैं। यहाँ पर आपको दिख जाएगा फेसबुक एंड इंस्टाग्राम, गूगल, ठीक है। तो अपन फेसबुक को ऐड कर सकते हैं यहाँ पे, ऐड सेल्स चैनल। अब कई लोग क्या करते हैं ना, यहाँ पर स्टार्ट सेटअप वाली चीज़ कर जाते हैं, start selling on Facebook and Instagram. Actually हम फेसबुक इंस्टाग्राम पे सेल नहीं करना चाहते, हम अपने प्रोडक्ट्स को फेसबुक पे एडवर्टाइज करना चाहते हैं। तो हमें ये वाला स्टार्ट सेटअप पे क्लिक करना है, ठीक है। ये फेसबुक शॉप बनाने के लिए होता है जो हमारे को एलिजिबल नहीं है, हमें ये करना होता है। तो यहाँ पर स्टार्ट सेटअप करेंगे, कनेक्ट अकाउंट करेंगे, फेसबुक पे लॉगिन करेंगे। तो यहाँ पर मैंने अपना बिजनेस मैनेजर अकाउंट यहाँ पर दिख जाएगा सारे के सारे, हमने अपने बिजनेस मैनेजर के साथ कनेक्ट करा। यहाँ पर फिर उसके बाद हम मैक्सिमम डेटा शेयर करेंगे फेसबुक के साथ, जिससे पिक्सल को सारा का सारा डेटा मिले। अब हम सेव कर सकते हैं। यहाँ पर जाके डेटा शेयरिंग मैक्सिमम हो गया, एक पिक्सल क्रिएट करेंगे हम जिससे हम ट्रैक कर सकते हैं। अगर आपके ऑलरेडी पिक्सल्स बने हुए हैं एड अकाउंट या बिजनेस मैनेजर के साथ तो फिर वहाँ पर दिखाने लग जाएगा। अब यहाँ पर हम क्रिएट न्यू करके करेंगे, यहाँ पर एक देखो, यहाँ पर एक पिक्सल बन गया। अब हम कंफर्म करेंगे तो ये पिक्सल क्रिएट हो जाएगा। I agree करेंगे एंड सबमिट फॉर रिव्यू कर देंगे। यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगेगा चैनल सेटअप करने में, एक दो मिनट लग जाते हैं। अब हम रीलोड कर देंगे। अब यहाँ पर जैसे देख सकते हो यहाँ पर एक्टिव हो गया। जब आप फेसबुक बिजनेस मैनेजर के बिजनेस सेटिंग्स पे जाएंगे तो वहाँ पर से आप डेटा सोर्सेज के अंदर पिक्सल्स पे आएंगे तो आपको देखिएगा एक नया पिक्सल क्रिएट हो चुका है। जैसे आप देख सकते हैं ये वाला क्रिएट हो चुका है। इसको हम एसेट ऐड कर देंगे, यानी जो हमारा एड अकाउंट है ना उसके साथ हम एसोसिएट कर देंगे। ये मैंने एड अकाउंट को सिलेक्ट कर दिया, ऐड कर दिया। तो यहाँ पर देखो अब ये पिक्सल इस एड अकाउंट के साथ एसोसिएट हो चुका है। वैसे ही अगर आपको गूगल के साथ कनेक्ट करना, गूगल चैनल पे ऐड कर सकते हो। यहाँ पर ऐड सेल्स चैनल कर दो। अब कनेक्ट करना पड़ेगा अपने गूगल अकाउंट को Shopify के साथ। अब, अब इस स्टेप को करने से पहले आपका कॉन्टैक्ट अस पेज बना होना चाहिए ऑलरेडी। तो यहाँ पर हम कर देंगे कि यस हमारा कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन हमने ऐड कर दिया है। आपको basically social media page, email address, phone number सब होना चाहिए मेंशन आपके कॉन्टैक्ट फुटर के अंदर और कॉन्टैक्ट पे। अब यहाँ पर हम लोग अपना एक Google merchant centre account connect कर सकते हैं। हम क्रिएट न्यू भी कर सकते हैं। यहाँ पर ओके प्लीज़ का एक नया गूगल मर्चेंट सेंटर अकाउंट हो गया, तो हम इसको कनेक्ट कर देते हैं। अब जो हमारा प्रोडक्ट्स वगैरह हैं वो हमारे इस मर्चेंट सेंटर अकाउंट के साथ सिंक हो जाएंगे। अब यहाँ पर कह रहे हैं Google needs a valid business phone number to activate your merchant centre account. तो मैं यहाँ पर अपना दूसरा नंबर डाल दूंगा। अब यहाँ पर बोल रहे हैं प्रोडक्ट फीड सेटिंग्स के होने वाले, टारगेट कंट्री एंड लैंग्वेज अपना इंडिया होने वाले, टारगेट लैंग्वेज भी अपना इंग्लिश होगा। शिपिंग सेटिंग्स हमारा ऑटोमेटिकली इंपोर्ट शिपिंग इन्फॉर्मेशन हो जाएगा, इसको हम सेव कर देते हैं। कन्वर्जन ट्रैकिंग ऑटोमेटिक सेटअप हो जाता है। अभी तक हमने अपने गूगल एड्स अकाउंट को कनेक्ट नहीं किया है। आपको गूगल एड्स अकाउंट कनेक्ट करने के लिए बेसिकली जैसे प्रमोट या प्रोडक्ट्स ऑन गूगल आ रहा है ना, तो यहाँ पर अपन गेट स्टार्टेड करेंगे। यहाँ पर बोल देगा जो हमारे ईमेल एड्रेस के साथ एसोसिएट गूगल एड्स अकाउंट्स हैं वो यहाँ दिखाने लग जाएगा। लेकिन हमने क्या करना है, अगर गूगल एड अकाउंट नहीं बनाया हो तो एक क्रिएट न्यू कर देंगे। अगर क्रिएट न्यू करेंगे यहाँ से हम नया गूगल एड्स अकाउंट बना सकते हैं।
यहाँ पर मैंने अपना अकाउंट सिलेक्ट कर लिया है, जो गूगल एड्स अकाउंट है अपने ओके प्लीज़ का, उसको हम कनेक्ट कर देते हैं। अच्छा, अब अगला स्टेप अपने को फेसबुक पेज बनाना पड़ेगा। अब जैसे अकाउंट्स के अंदर, पेजेस के अंदर अगर मैं जाऊंगा, यहाँ पर आप देख सकते हो ओके पी करके पेज मैंने एक बनाया हुआ है, ओके प्लीज़ करके भी पेज है, वो मैंने पहले बनाया था। आप मल्टीपल पेजेस भी बना सकते हो, ऐड अ पेज करके क्रिएट अ न्यू पेज कर सकते हो और वहाँ से पेज का नाम दोगे, ब्रांड और प्रोडक्ट सिलेक्ट करके पेज नाम डालोगे, कैटेगरी वेबसाइट चूज करोगे और आपका पेज बन जाएगा। आप व्यू पेज करोगे तो आपका यहाँ पर पेज खुल जाएगा। यहाँ पर आप यूजर नेम क्रिएट कर सकते हो, अपना प्रोफाइल पिक्चर, कवर वगैरह सब डाल सकते हो, पोस्ट्स डालना शुरू कर सकते हो और ऐसे करके आप अपना इंस्टाग्राम अकाउंट भी क्रिएट कर सकते हो। वो आपको मोबाइल से करना पड़ेगा और जब आपका इंस्टाग्राम अकाउंट क्रिएट हो जाएगा वो आप लिंक कर सकते हो इंस्टाग्राम को अपने फेसबुक पेज के साथ। यहाँ पर आप इंस्टाग्राम अकाउंट्स पे आओगे, यहाँ पर आप ऐड जब करोगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन आ जाएगा कनेक्ट करने का, इंस्टाग्राम अकाउंट लॉगिन करके हो जाता है। मेरा पहला ऐड लॉन्च करूंगा मैं हुकीज़ का, वाटरप्रूफ हुक स्टिकर्स। अगर आप इसका कॉपी देखो, बहुत सिंपल रखा है मैंने, चैट जीपीटी से जनरेट किया हुआ, थोड़ा सा अपना मॉडिफिकेशंस डाल के अपना बना दिया ये। इमेजेस अपने ने सीधा यूज़ किया है Roposo Clout वाले, इनको बाद में अपन चेंज करके अपने खुद के इमेजेस भी शूट कर सकते हैं अगर थोड़ा यूनिक बनाना है। अभी के लिए ठीक लग रहा है देखने में। एक हेडलाइन हो गया, the ultimate solution for all your hanging needs, ये चैट जीपीटी ने सजेस्ट किया था, मैंने डाल दिया। फिर उसके बाद छोटा सा एक पैराग्राफ आ गया, फिर उसके बाद इमेजेस डाल दिए विद सर्टन लाइक जो ट्रेट्स हैं प्रोडक्ट के, simply peel and stick, adjustable screw caps, strong and durable, waterproof, quality product assured, ये तो हर एक प्रोडक्ट के नीचे ही अपन डालेंगे ऐसे टाइप का एक चीज़। तो अपन का पूरा प्रोडक्ट पेज ही रेडी है।
Facebook ads testing strategy में आपका स्वागत है। इसको हम कहने वाले एक गुनी दो स्ट्रेटेजी। इसका मतलब क्या है, आप टू वाला नंबर ना बहुत बार देखोगे, क्योंकि एक चीज से ना कई बार पता नहीं लगता। तो हमारी स्ट्रेटेजी होने वाला है कि हम एक हर एक प्रोडक्ट का एक एक कैंपेन बनाएंगे, ठीक है। उस कैंपेन के अंदर हम दो एड सेट बनाएंगे, ध्यान दो, दो एड सेट बनाएंगे और हर एक एड सेट के अंदर एक एक इंटरेस्ट होगा, बहुत ही ब्रॉड इंटरेस्ट, दस, बीस, तीस, चालीस मिलियन टाइप का इंटरेस्ट होगा। हम north east states, Bihar and Jammu and Kashmir को एक्सक्लूड करेंगे, उसके अलावा सारे स्टेट्स के ऊपर एडवर्टाइज करने वाले हैं। जो बजट होगा एड सेट का वो होने वाला है टू टाइम्स योर मार्जिन। अब जैसे अगर आपका मार्जिन है साढ़े तीन सौ रुपए, आप बजट रखोगे सात सौ रुपए पर एड सेट। दो एड सेट का टोटल बजट हुआ पंद्रह सौ रुपए। यानी ये कैंपेन है आपका स्टेज वन। एक गुनी दो जो है आपका, this is all stage one, this is testing, ठीक है। स्टेज टू और स्टेज थ्री वाली जो स्केलिंग करेंगे वो बाद में करेंगे, पहले हमें फिगर आउट करना है कि कोई प्रोडक्ट जो हम एडवर्टाइज कर रहे हैं वो काम का है भी है कि नहीं, उसको हम स्केल कर भी सकते हैं कि नहीं। एक बार आपका बजट स्पेंड होना शुरू होता है, फिर आपके आते हैं सिचुएशंस, किस सिचुएशन में आपको कैसे रिएक्ट करना है। देखो आपके फेसबुक एड कॉलम्स के ऊपर तो आपको सिंपल सिंपल जो होते हैं, कितने क्लिक्स हुए, कॉस्ट पर क्लिक, सीपीएम, कितने परचेज हुए, कॉस्ट पर परचेज, बेसिक से कॉलम्स ही रखने, क्योंकि यही कॉलम्स आपको मैटर करेंगे। आपको एक चीज का ध्यान रखना है, फेसबुक के अनुसार कॉस्ट पर परचेज होता है वो, but that is actually not cost per purchase. हम लोग के लिए वो कॉस्ट पर ऑर्डर है, हम उसको सीपीओ बोलते हैं। एक एक ऑर्डर जो Shopify पे आ रहा है that is a एक कस्टमर है जो एक ऑर्डर प्लेस कर रहा है, that is not a purchase. और जो ट्रू कॉस्ट पर परचेज होता है वो होता है जब एक्चुअली प्रोडक्ट डिलीवर होता है आपका, तब वो जाके कस्टमर बनता है हमारा, तब वो जाके हमें पैसे देता है। तो अगर आपका 50% आरटीओ है और आपका कॉस्ट पर ऑर्डर यानी cost per purchase on Facebook अगर आपका 100 है तो आपका एक्चुअल जो ट्रू कॉस्ट पर परचेज है वो बन के आता है 200। अब ये ध्यान में रखते हुए क्या क्या सिचुएशंस आ सकती हैं जब आप एक प्रोडक्ट का एडवर्टाइज कर रहे हो ना, तो आपके पास जो सिचुएशन आएंगी मेनली तीन आने वाली है। एक तो ऐसे प्रोडक्ट्स होंगे जो बिल्कुल डड होंगे, ठीक है, जिनके ऊपर सेल्स बहुत ही रेयर आएंगे, ज्यादा से ज्यादा एक या दो आएंगे और आपको पता लग जाएगा कि ये वाला चीज बिल्कुल नहीं चलने वाला। और क्योंकि हम दो इंटरेस्ट ट्राई कर रहे हैं उसका रीजन ही है कि हम लोग डिफरेंट इंटरेस्ट और डिफरेंट मार्केट्स को टारगेट कर रहे हैं। अगर दो अलग अलग सेपरेट ऑडियंसेस में फेसबुक ने बता दिया कि ये कामयाब नहीं है तो हम इसको ध्यान नहीं देने वाले। जो दूसरा सिचुएशन आने वाला है आपके पास वो आने वाला है कि कुछ कुछ सेल्स आएंगे लेकिन it won't be convincing enough. हम एड्स ऑफ कोर्स रात को 12 बजे शुरू करने वाले हैं, लेकिन आपके जो बजट्स आप चेक करोगे, जो आपका एड स्पेंड चेक करोगे, जो रिजल्ट्स आप चेक करोगे, वो आप चेक करोगे 2 टाइम्स। वन आप चेक करोगे अराउंड 12 टू 14 आवर्स का एड स्पेंड होने के बाद, यानी आपने 12 बजे लॉन्च किया, आप अराउंड 2 बजे के आसपास चेक करोगे फर्स्ट। सेकंड आप चेक करोगे वही रात को 12 बजे से पहले जस्ट 11 बजे के आसपास आप चेक करोगे जब पूरा बजट काफी हद तक स्पेंड हो चुका है। इन दोनों टाइम्स पे आपने कॉल लेना है कि आपको आगे कैसे प्रोग्रेस करना है। तो जब हाफ बजट आपका स्पेंड हो गया, देखो इनिशियली थोड़ा ट्रैक्शन लाने में और थोड़ा ऑडियंस किसको दिखाना है उसको दिखाने में थोड़ा टाइम लगता है, तो इसकी वजह से हम वी आर नॉट लुकिंग कि हम लोग को बहुत सारे सेल्स चाहिए स्टार्टिंग में। आए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर जीरो सेल्स हैं, कोई भी ट्रैक्शन नहीं मिला किसी एड सेट को, उसको हम बंद कर देंगे एट द 14 आवर मार्क। लेकिन जब तक फुल बजट स्पेंड हो गया तब तक इसके पास एनफ टाइम है, काफी खर्चा भी हो चुका है दोनों एड सेट मिला के, तब हम एक इंपॉर्टेंट चीज देख रहे हैं, जो आपका टोटल परचेजेस पर एड सेट होगा वो होगा 4। क्यों? क्योंकि आपका हमने सेट किया budget 2 टाइम्स द मार्जिन, ठीक है, margin is the one that you will be earning, ठीक है, तो उसका 2 टाइम सेट किया, प्लस हम ये मान के चलते हैं कि 50% आरटीओ हो सकते हैं, ठीक है। तो आपने एक फुल डे के एड स्पेंड के ऊपर आपने 4 सेल्स मिनिमम देखने, अगर आपने नहीं देखा वो तो उसके ऊपर वेरी हाई चांस है कि वो आगे भी परफॉर्म नहीं करेगा, ठीक है। अब ऐसा हो सकता है कि हो सकता है आपका एक एड सेट के ऊपर 4 या उससे ज्यादा सेल्स हैं और एक एड सेट के ऊपर दो या 3 सेल्स हैं, ठीक है। जो 2 या 3 सेल्स वाला है उसको हम फिर भी कंटिन्यू कर सकते हैं क्योंकि एक प्रॉमिसिंग एड सेट दिखा है, एक और दिन उसको चलने दे सकते हैं। लेकिन उसके बाद हम क्या करना चाहेंगे, हम और नए एड सेट्स बनाना चाहेंगे और नए इंटरेस्ट को टारगेट करना चाहेंगे। तो अब जो विनर्स होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक होगा बड़ा विनर, एक होगा छोटा विनर। जब आप एड्स चला रहे हो, जैसे मैंने कहा, जो एकदम ही यूजलेस प्रोडक्ट्स हैं वो आपको पता लग जाएगा, आपके एड स्पेंड थोड़ा सा भी होगा आपको पता लग जाएगा वो नहीं बिक रहे हैं आपके। आपने हाफ डे और एंड ऑफ द डे में जब चेक करेंगे आपको पता लग जाएगा आपके सेल्स नहीं आ रहे, उनको हम भूल जाएंगे, ठीक है, इग्नोर देम। बट जो छोटे विनर्स होते हैं वो कौन से होते हैं? वेल, वो ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जिनके 4 सेल, 5 सेल, 6 सेल वैसे टाइप के सेल्स आए हैं, मतलब ऐसे नहीं है कि 10-15 सेल 20 सेल आगे उतने एड स्पेंड के ऊपर, बट 4 5 6 सेल आगे एक दिन के अंदर। तो ये, ये वाले छोटे विनर्स होते हैं, इनका चांस होता है कि ये मल्टीपल इंटरेस्ट के साथ छोटे एड स्पेंड के ऊपर काम करते रह सकते हैं। इनका स्केलेबिलिटी फैक्टर उतना ज्यादा नहीं होता, इनका cost of purchase already decent enough है, profitable है, But not good enough for us to scale, ठीक है। ऐसे विनर्स की भी जरूरत होती है हमको, हम सिर्फ बड़े-बड़े विनर्स के ऊपर खोज नहीं कर रहे हैं, क्योंकि इन छोटे विनर्स के साथ भी अपने को प्रॉफिट मिलता रहता है जो हम आगे रीइन्वेस्ट कर सकते हैं बिजनेस के अंदर, तो इनको हम छोटे एड स्पेंड पे चलने दे सकते हैं। जो बड़े विनर्स होते हैं ना, वो आपको देखकर ही पता लग जाएगा। वो पहले दिन के एड स्पेंड के ऊपर ही ना ऐसा होगा कि आपका मार्जिन के टू टाइम्स है, ठीक है। मान लो मार्जिन आपका तीन सौ रुपये, आपने बजट रखा छह सौ रुपये एड सेट का, आपको छह सौ रुपए के अंदर छह सात आठ से लेके आ जाएगा, ठीक है। और आपको फिर रियलाइज हो जाएगा कि इसमें कुछ बात है, इसमें कुछ दम है। तो जो ऐसे टाइप का रिजल्ट्स दिखाए ना, लेस देन हंड्रेड फर्स्ट डे में आपको फिफ्टी सिक्सटी सेवेंटी रुपीज टाइप का आपको कॉस्ट ऑफ परचेज दिखे, वहां से आपको पता लग जाता है कि this is going to be a proper बड़ा विनर, और उसको हम आगे स्केल कर सकते हैं, क्योंकि अगर उसका कॉस्ट ऑफ परचेज बढ़ भी जाता है, यानी कॉस्ट पर ऑर्डर बढ़ भी जाता है फ्यूचर में, जब हम स्केल करेंगे, आपको पता ही है जितना स्केल करते हो तुम्हारा cost per order, cost per purchase जो फेसबुक बताता है वो बढ़ता रहता है, ठीक है। तो अगर स्टार्टिंग से ही आपका कोई कॉस्ट पर ऑर्डर मान लो डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ ऐसे टाइप का जा रहा है, तो उसको स्केल कितना ही कर पाओगे आप। लेकिन कोई अगर पचास साठ सत्तर से आप शुरू होते हो तो उसको स्केल किया जा सकता है। उसका कॉस्ट पर परचेज अगर सौ भी पहुंच जाए तब भी एक बहुत अच्छा चांस है कि आप profitable हो गए। तो आपको दोनों टाइप के विनर्स ढूंढने अपने जर्नी में, बड़ा विनर एज वेल एज छोटा विनर। तो यहां पर समाप्ति होती है एपिसोड फोर की। आपका स्टोर लॉन्च हो चुका होना चाहिए और आपके एड शुरू हो जाने चाहिए। एज ऑलवेज जो आप डिस्क्रिप्शन के अंदर एक चेकलिस्ट मिलेगा आपको, जो आपका स्टेप बाय स्टेप बताएगा आपको क्या करना है। इस वीडियो में जो भी सिखाया उसको अपने बिजनेस में लगाने के लिए क्या सब करना है आपको स्टेप बाय स्टेप। अगले एपिसोड के अंदर हमारे पास ऑर्डर्स होंगे, हम ऑर्डर्स को मैनेज करना सिखाऊंगा, इंप्रूवमेंट्स कैसे कर सकते हैं अपने सेल्स के अंदर उसको लेके बात करेंगे, सेल्स अपडेट भी दूंगा कि भाई ये जो हम एड्स चला रहे हैं इनके साथ हो क्या रहा है। तो बहुत कुछ है बताने को, आपको मैं वहां मिलता हूं।